Welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी का स्वागत है। हमने पिछले वीडियो में क्या-क्या देखा था कि लीनियर पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और क्यूबिक पॉलिनोमियल के बीच में जो भी हमारा शून्यांक था और कोफिशिएंट था, उन दोनों के बीच में रिलेशन समझा था। अब इस वीडियो में क्या समझेंगे, जो हमने एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन किया था उसके उदाहरण इसमें समझेंगे, एग्जाम्पल समझेंगे। ठीक, तो आज हमारा टॉपिक क्या है, Exercise 2.2 के जितने भी एग्जाम्पल हैं उन सारे एग्जाम्पल को इस वीडियो पे कंप्लीट करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। और इसके पहले आपको जो 2.1 का इंट्रोडक्शन पार्ट है उसे ज़रूर देखना होगा। उसे देखने के बाद ही ये वीडियो देखिए तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 2। हालांकि ये क्वेश्चन हम पिछले वीडियो में भी कर चुके हैं, ये इसका एग्जाम्पल लेके बताए थे, फिर भी हम इस वीडियो में नए तरीके से, क्योंकि हम सारे एग्जाम्पल करना चाहते हैं इसलिए हम शुरू करते हैं। तो क्या बोला है, द्विघात बहुपद अर्थात quadratic polynomial x square plus seven x plus ten के शून्यांक ज्ञात कीजिए, अर्थात जीरोज निकालना है। शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए, अर्थात जो हमने चेक किया था कि ये दोनों सही हैं, शून्यांक और गुणांक के जो बीच में संबंध है वो सही है या गलत, ये हमें पता करना है। अर्थात जीरोज और कोफिशिएंट आप के बीच में हमें सत्यता पता करनी है। तो हम चलते हैं, इसको यहाँ से समझ लीजिएगा, इस पेपर में ऐसे लिखना है, लेकिन हम समझते हैं एक ब्लैंक पेज में। तो क्या है हमारा x square plus seven x plus ten, P x equal to हमारा क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, शून्यांक निकालने के लिए क्या करना पड़ता है हमें, पी एक्स इक्वल टू हम पी एक्स इक्वल टू क्या मान लेते हैं, जीरो मान लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square plus seven x plus ten equal to zero. ठीक, तो हमें, हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इसे कैसे एक्सप्लेन करना है। तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस इसे 10 को क्या मानेंगे, 10 का मल्टीप्लाई करेंगे टू अपॉन फाइव और फाइव इंटू वन, तो क्या आ जाएगा हमारे पास टू इंटू फाइव। तो हमारे पास क्या निकलना है यहाँ पे, तो इन दोनों को जो मल्टीप्लाई है उसे हम इस तरह से बांटते हैं कि इन दोनों को जो सम है वो 7 आए और इन दोनों को मल्टीप्लाई हमारा 10 आए। तो क्या हो जाएगा 2 और 5, तो हम क्या आ जाएगा two x plus seven x plus ten equal to zero हो जाएगा। तो ये दोनों का सम क्या हो जाएगा, 10 है, ये फाइव, सॉरी फाइव एक्स, तो पाँच दूनी दस भी आ रहा है, अब पाँच दो सात आ रहा है, ठीक। तो हमें मतलब इस इक्वेशन को इस तरह से एक्सप्लेन करना है, इस तरह से बांटना है कि हम इसको फिर से इस तरह बना सकें। तो सावर सेवन एक्स को टू एक्स प्लस फाइव, तो इसमें से कुछ कॉमन आना चाहिए। तो कॉमन क्या आएगा, एक्स यहाँ से कॉमन आएगा तो एक्स प्लस टू बचेगा और यहाँ से फाइव कॉमन आ जाएगा, प्लस फाइव, तो क्या बचेगा, एक्स प्लस टू बचेगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू को कॉमन ले लेंगे इन दोनों में से, तो यहाँ से क्या बचेगा, x plus five equal to zero. तो हमारे पास क्या हो गया, एक्स प्लस टू और x plus five equal to zero. अब ये जीरो तभी होगा जब ये जीरो हो या कि फिर ये जीरो हो। तो हम पहले एक बार इसे जीरो मान लेंगे, एक बार इसे जीरो मान लेंगे। तो हम यदि x plus two equal to zero मानते हैं तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, x बराबर माइनस दो हो जाएगा। यदि x प्लस पाँच बराबर जीरो मानते हैं तो x बराबर हो जाएगा माइनस पाँच। अर्थात जो हमारा एक शून्यांक क्या आया है माइनस दो और दूसरा शून्यांक आया है माइनस पाँच। अर्थात हम इसे अल्फा इक्वल टू क्या मान लेते हैं, माइनस टू, और बीटा इक्वल टू मान लेते हैं माइनस पाँच। तो ये हमारे दो शून्यांक मिल गए। अब तो इस इक्वेशन के थ्रू हमें क्या मिल गए, दो शून्यांक मिल गए, माइनस टू और माइनस टू और माइनस फाइव। अब देखते हैं कि शून्यांकों का योग, शून्यांकों का योग, शून्यांक क्या माने थे हमने, अल्फा और बीटा माना था। तो अल्फा माना था, आया था माइनस टू और बीटा आया था हमारा माइनस फाइव, माइनस पाँच। तो शून्यों का योग, शून्यों को क्या योग क्या हो जाएगा, शून्यों का योग क्या हो जाएगा कि अल्फा प्लस बीटा हमारा क्या निकला था, हमारा इक्वेशन क्या था, P x equal to A x square plus B x plus C, ये हमारा निकला था। तो हमारा क्या था, माइनस बी अपॉन ए, अर्थात coefficient of B upon coefficient of नहीं, coefficient of x upon coefficient of x square, अर्थात एक्स का गुणांक अपॉन एक्स स्क्वायर का गुणांक जो होगा माइनस में होगा, ठीक। तो यहाँ से अल्फा क्या निकला था हमारा माइनस टू और बीटा क्या था माइनस पाँच, ये और माइनस बीटा ये माइनस बी। तो हमारे इक्वेशन क्या था हमारे पास, x square plus seven x plus ten. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी क्या है माइनस में, बी क्या है सात और ए क्या है एक, तो हमारे पास निकल गया ना minus seven equal to minus seven. तो हमारा जो सम ऑफ द गुणांक है, गुणांकों का जो योग है वो हमारा सही आ रहा है, अर्थात माइनस सात और माइनस सात दोनों आ रहा है, ये हम मानते हैं। एक्स का गुणांक और एक्स स्क्वायर का गुणांक जो है शून्यांकों का जो योग है उसके बराबर आ रहा है। उसी प्रकार शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल का क्या था कि अल्फा बीटा इक्वल टू क्या था, सी अपॉन ए, अर्थात constant term upon coefficient of the x square, अर्थात अचर नंबर, अचर संख्या बटे में एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो अल्फा बीटा क्या है, अल्फा बीटा हमने क्या फाइंड किया था, माइनस टू और माइनस फाइव, इन दोनों का प्रोडक्ट जो है मल्टीप्लाई किया हो जाएगा। तो सी क्या है हमारे पास दस और ए क्या है एक, तो पाँच दूनी दस बराबर दस, ये आ गया। तो उसी प्रकार ये क्या कह रहा है कि गुणांकों का गुणांकों का गुणनफल minus two into minus five equal to ten आ गया, जो कि अचर पद मतलब constant term upon x square का गुणांक मतलब coefficient of the x square, ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सत्यता की जांच भी हो गई। तो हमारा एग्जाम्पल नंबर टू कंप्लीट हो गया है। आप पेपर में इस तरह लिखेंगे और दूसरा तरीका हम एक्सरसाइज जब करेंगे वहाँ पे बता देंगे। तो ठीक, आप यहाँ से भी समझ सकते हैं। और सबसे मेन है आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि हमें करना क्या है। ठीक, बाकी लिख तो आप किसी भी तरह लिखेंगे, आप किसी तरह भी लिख देंगे तो नंबर आपका नहीं कटेगा, बट जो हम आपने मैथमेटिकली किया है, जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो आपने किया है तो आपका क्वेश्चन एकदम सही होगा। अब चलते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री पर। एग्जाम्पल थ्री थ्री क्या कह रहा है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यांक ज्ञात करना है और शून्यांकों और गुणांकों के बीच के संबंध को सत्यता बतानी है। तो सेम पुराने क्वेश्चन जैसे है जो हमने पिछले क्वेश्चन में एग्जाम्पल नंबर टू में किया था, वही चीज़ इसमें करना है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, अर्थात हम इसे पी एक्स इक्वल टू क्या मानेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। ठीक, तो यहाँ पे क्या होगा, हम इसे कैसे फाइंड करेंगे, इसका जो जीरोज है वो कैसे फाइंड करेंगे, तो क्या मानेंगे हमें, P x equal to x square minus three है, तो x square minus three equal to क्या होगा, जीरो होगा। अब इसे क्या लिख सकते हैं, इसे x square minus root three का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक इक्वेशन आ जाएगी a square minus b square, इसका क्या हो जाता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये इक्वेशन आ जाता है, आपने जरूर पढ़ा होगा। तो नहीं पढ़े हैं तो आप ये चीज़ समझ लीजिए कि a square minus b square का जो एक फार्मूला होता है वो ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है। तो वहीं पे बन गया a square minus b square. तो इसके क्या लिख सकते हैं, x square minus root three का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। तो क्या हो जाएगा, x minus root three, x x plus root three और एक्स माइनस रूट थ्री, ये हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब जब ये दोनों जीरो होंगे, ये दोनों जीरो होंगे इन दोनों में से कोई एक जीरो होगा तभी जीरो होगा, तो हम पहले इसे जीरो मान लेंगे फिर इसे जीरो मान लेंगे। तो x plus root three equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस रूट थ्री। और यदि हम x माइनस रूट थ्री ले लेते हैं जीरो, तो x बराबर क्या हो जाएगा, प्लस रूट थ्री। अर्थात एक हमारा जीरो शून्यांक ये आया और दूसरा शून्यांक ये आएगा। तो इसे हम क्या मानेंगे, अल्फा, और इसे मानेंगे बीटा। ठीक, तो हमारा अल्फा इक्वल टू क्या आया, माइनस रूट तीन, और बीटा इक्वल टू आया प्लस रूट तीन। तो हमारा जो शून्यांक है वो तो हम निकाल लिए, लेकिन इसे सत्यता कैसे जांच करना है, तो हमारा क्या करना है, पहले सत्यता क्या करना है, अल्फा प्लस बीटा निकालना है। अल्फा बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है। तो पी एक्स क्या था, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री था। ठीक, तो इसे हम फाइंड कैसे करेंगे ये देखते हैं। तो अल्फा का मान क्या है, माइनस रूट तीन, और बीटा का मान क्या है, प्लस रूट तीन। ये क्या हो जाएगा, माइनस बी, बीटा तो इसमें है ही नहीं, क्यों, क्योंकि A x square minus direct C है। बी एक्स का कोफिशिएंट क्या होता है, बी क्या है हमारा, एक्स का कोफिशिएंट है, तो एक्स इसमें तो है ही नहीं, जब इसमें है नहीं तो इसे हम क्या मानेंगे, जीरो मानेंगे। तो माइनस जीरो अपॉन ए क्या है, वन है, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, पूरी तरह कट जाएगा, मतलब जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये भी जीरो अपॉन वन जीरो। अर्थात हमारा जो ये टर्म है ये इसकी सत्यता की जांच हो गई है। कोफिशिएंट जो हमारे, अब हम निकालेंगे प्रोडक्ट अर्थात अल्फा बीटा दोनों का मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई में क्या था हमारा, सी अपॉन ए था, तो मल्टीप्लाई क्या है, अल्फा बीटा क्या है हमारे पास, माइनस रूट तीन इंटू रूट तीन इक्वल टू सी क्या है हमारे पास, तीन। ठीक, तीन क्या है हमारे पास, ये जो हमारा इक्वेशन है इसको हम कैसे लिखेंगे, ए एक्स स्क्वायर, ये प्लस में है, ठीक है ना, ये सॉरी हमने ये माइनस बता दिया, प्लस माइनस तीन, ठीक, ये चीज़ को जरूर ध्यान रखिएगा। तो हमारा सी का कोफिशिएंट क्या है, माइनस तीन, तो माइनस तीन, और ए का कोफिशिएंट क्या है, ए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, मतलब ए क्या है, वन है, तो माइनस थ्री अपॉन वन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट तीन और रूट तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन आएगा, माइनस और प्लस साइन क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा, इधर भी क्या हो जाएगा, माइनस तीन, अर्थात ये भी हमारा बराबर हो गया। तो हमारा जो सम ऑफ द शून्यांक था, शून्यांकों की जो जोड़ था, सम था, वो भी हमारा बराबर आ गया, और जो शून्यांकों का जो मल्टीप्लाई था, गुणा था, वो भी हमारा बराबर आ गया। अर्थात हमारा जो क्वेश्चन है कि जो सत्यता की जांच करनी थी वो हमने कर दिया। तो इसमें भी वही चीज़ दिया है, जो हमारा x का मान हमारे दो निकाला उसे हम दोनों को शून्यांक मान लेंगे। उसके बाद शून्यांकों का योग रूट थ्री निकालेंगे, जीरो आ गया जो कि हमारा सत्य हो गया, और शून्यांकों का गुणनफल भी निकाल लिए जो कि सत्य हो गया। अब हमारा एग्जाम्पल नंबर थ्री कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं एग्जाम्पल नंबर फोर पे। एग्जाम्पल नंबर फोर क्या कह रहा है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिनके शून्यांकों का योग और गुणनफल माइनस तीन और दो दिया है। अर्थात अब द्विपद निकालना है, अर्थात पॉलिनोमियल निकालना है, अर्थात जो पी एक्स बराबर A x square plus B plus C है इसे निकालना है। और हमें ये दोनों दिए हुए हैं, शून्यांकों का योग और शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का योग और शून्यांकों का गुणनफल दिया हुआ है माइनस तीन और दो। अर्थात जो हमने पॉलिनोमियल में जो हम इंट्रोडक्शन में बताए थे लास्ट में, वही उसी का एक क्वेश्चन दिया हुआ है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो शून्यांकों का योग हमने क्या लिखा, माइनस तीन दिया है और शून्यांकों का गुणनफल टू दिया है। अर्थात माइनस तीन क्या है, अल्फा प्लस बीटा है जो शून्यांकों का योग है, और शून्यांकों का गुणनफल अल्फा बीटा, अर्थात दो शून्यांक हैं अल्फा और बीटा, तो हमें अल्फा और बीटा का मान निकालना है। तो क्या करेंगे, क्या है अल्फा, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है। उसी प्रकार अल्फा बीटा क्या होता है हमारा, सी अपॉन ए होता है। तो हम अल्फा प्लस बीटा की जगह क्या लिखेंगे, माइनस तीन लिखेंगे, तो माइनस तीन equal to minus B upon A, तो माइनस माइनस चला जाएगा, तो हमारा बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री ए हो जाएगा। ठीक, उसी प्रकार हम अल्फा बीटा की जगह क्या लिखेंगे, two, two equal to C upon A, तो यहाँ पे सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू ए। तो हमारा क्या निकला, B upon C three A निकला और सी अपॉन टू बी निकला। अर्थात जो बी और सी, बी और सी का जो मान है वो हमेशा ए पर डिपेंड करेगा, ए पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे हम क्या मानेंगे कि यदि हम ए इक्वल टू वन मान लेते हैं, हमने पहले यहाँ पे जो पुराना इक्वेशन था क्या था हमारा, b equal to, b equal to three A और c equal to two A, यही था ना, c equal to two A और b equal to three A. ठीक, तो यदि हम ए इक्वल टू वन मानते हैं, यहाँ पे ए इक्वल टू वन रखते हैं, तो बी का मान क्या आएगा, थ्री आएगा, और सी का मान क्या आएगा, टू आएगा। यदि हम ए इक्वल टू टू रख देते हैं तो बी इक्वल टू क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, और सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब हमें ए का मान मिल गया, बी का मान मिल गया, सी का मान मिल गया, तो ये तीनों ए बी सी की वैल्यू हमें पता चल गई। तो हमें निकालना क्या है, पी एक्स इक्वल टू क्या निकालना है, A x square plus B x plus C निकालना है। तो हमें ए बी और सी का मान रखना है। तो हम यदि पी एक्स का मान क्या रख देते हैं, यदि हम पी एक्स इक्वल टू क्या निकलेगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर, अर्थात ए बराबर वन रख दिया, x square plus three x plus two, ये हमारा पहला इक्वेशन निकलेगा। उसी प्रकार हम यदि ए इक्वल टू टू मानेंगे ये वाले इक्वेशन से, तो क्या निकलेगा, two x square plus six x plus four. तो क्या हमें क्या पता चला कि ये जो इक्वेशन आया है, जो हमारा ये पॉलिनोमियल है, इसका जस्ट डबल है। इसमें यदि टू का मल्टीप्लाई कर दोगे, दो का गुणा कर दोगे, तो यही चीज़ आ जाएगा। तो इसको हम डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, पी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, के, मतलब यदि तीन मान लेंगे, ए इक्वल टू तीन मान लेंगे, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और सी इक्वल टू छः हो जाएगा, अर्थात ये तीन गुना हो जाएगा। यहाँ पे दो माने थे दो गुना हो जाएगा, तीन माने तीन गुना हो जाएगा, तो इसका इसलिए हम डायरेक्ट मान लेंगे के, क्या हो, क्या हो, क्या के क्या हो जाएगा, ए इस पहले इक्वेशन का इन्हीं का मल्टीप्लाई हो रहा है ना, इसी में टू का मल्टीप्लाई हो रहा है, इसी में थ्री का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसे हम लिख देंगे, इसे हम कैसे लिखेंगे, x square plus three x plus two, ये हमारा एग्जैक्ट जो हमारा दिया हुआ है वो इक्वेशन आ गया, वो पॉलिनोमियल आ गया। तो हम के का मान जो भी ले लेंगे तो हमारा पी एक्स का मान हमें हमें मिल जाएगा। ये डिपेंड क्या करेगा, के पे डिपेंड करेगा कि हमारा जो पॉलिनोमियल होगा वो क्या होगा। तो हमारा एग्जाम्पल फोर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट example, example number five पे, जो हम क्यूबिक त्रिघात बहुपद था उसका हम सिर्फ थ्योरी पिछले वीडियो में बताए थे, इसमें एग्जाम्पल नहीं बता पाए थे, तो हम इसमें उसी चीज़ का एग्जाम्पल समझते हैं कि उसे कैसे सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन दे दिया दिया हुआ है, जांच कीजिए कि त्रिघात बहुपद जो दिया है three x cube minus five x square minus eleven x minus three के शून्यांक थ्री माइनस वन और माइनस थ्री है। तो हमारे जो शून्यांक हैं वो हमें दिया हुआ है, ऑलरेडी दिया हुआ है, उसे निकालना नहीं है। इसके पचास शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध को सत्यता करना है। सिर्फ हमें उनकी जो सत्यता है, जो प्रूफ है, वो बस सर कर, सिर्फ वो करना है। तो अब चलते हैं इसको सॉल्व करते हैं। तो इसमें करना क्या है वो देखते हैं। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है त्रिघात बहुपद क्या है, P x equal to three x cube minus five x square minus eleven x minus three. इसे हम कैसे लिख सकते हैं, ए बी के फॉर्म में जो था, हमें a x cube minus plus में क्या होगा, हमें इस फॉर्म में लिखना है ना, plus minus five x square plus minus eleven x plus minus three. अर्थात यहाँ पे क्या पता चला हमें, मतलब ए का मान क्या हो जाएगा, अर्थात अर्थात पी एक्स इक्वल टू जो हमारा मेन इक्वेशन था उसमें क्या था, a x cube plus b x square plus c x plus d. तो यहाँ पे ए बराबर क्या मिला हमें, ए बराबर मिला तीन, बी बराबर मिला माइनस पाँच, सी बराबर मिला माइनस इलेवन और डी बराबर मिला माइनस तीन। ये चीज़ें हमें ध्यान रखना है। अब हमारे पास दो जो शून्यांक हैं वो हमें दिए हुए हैं। शून्यांक क्या क्या दिए हुए हैं ये देखते हैं। तो पहला शून्यांक क्या है, पहले मान लेते हैं अल्फा, अल्फा बीटा और गामा, ये हमारे पास तीन शून्यांक हैं। तो शून्यांक क्या दिया है, जो हमारे क्वेश्चन में ही दिया है। तो अल्फा मान लेते हैं तीन, माइनस वन और माइनस वन बाई थ्री, ये तीनों हमारे पास क्या दिए हैं, शून्यांक दिए हुए हैं, जो कि क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। अब इसमें क्या करना है, इसमें क्या करना है कि हमें सत्यता की जांच करना है। तो हमें सत्यता की जांच करने के लिए क्या था, हमारे पास तीन इक्वेशन थे। पहला, हम पहले alpha plus beta plus gamma ये निकालना था हमें। तो ये हमारे पास क्या था, माइनस बी अपॉन ए था, ठीक। दूसरा क्या सतत करना था, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to क्या निकालना था हमें, क्या हो जाएगा, सी अपॉन ए। उसी प्रकार तीसरा क्या है, अल्फा बीटा गामा, ये तीनों का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस डी अपॉन ए, ठीक। तो इसके लिए अब हमें इन्हीं तीनों को सत्य करना है कि ये बराबर ये है कि नहीं है, ये बराबर ये है कि नहीं है, ये बराबर ये है कि नहीं है। तो इसको फाइंड करने के लिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने पुराने स्लाइड से ये अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू रख ली है ताकि हमें ज़्यादा इधर उधर जाना ना पड़े। तो हम पहले वाले इक्वेशन को पहले प्रूव करते हैं। पहला क्या है, अल्फा, अल्फा क्या है तीन प्लस बीटा क्या है माइनस वन, गामा क्या है प्लस में क्या हो जाएगा माइनस वन बाय थ्री। इसे क्या प्रूव करना है, minus b upon a, minus b, b क्या है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है ना। तो बी क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा माइनस पाँच। हमने यहाँ पे बताया था कि बी क्या है, बी हमारे पास आया माइनस पाँच, सी माइनस इलेवन, ए तीन। तो उसी प्रकार क्या निकालेंगे, minus b upon a, minus b minus b की जगह हम क्या रखेंगे माइनस पाँच अपॉन ए क्या होगा तीन। तो यहाँ पे ये रखना है कि ये माइनस बाहर है और ये माइनस अपना जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, गुणांक है, उसका है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिए, यहीं पे बच्चे मिस्टेक करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन, three plus minus minus one minus one by three equal to five by three हो जाएगा। अब इसे फाइव बाई थ्री के रूप में करना है, तो तीन में एक जाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो माइनस तीन बटे माइनस एक बटे माइनस एक बटे तीन, तो क्या हो जाएगा इसे तीन दूनी छः, छः में एक गए पाँच, तो हो जाएगा पाँच बटे तीन, पाँच बटे तीन बराबर पाँच बटे तीन। ये प्रूफ हो गया। ये तो सम करते आता होगा ना कि two upon one minus one upon three है, तो तीन को एलसीएम लेंगे, इसके साथ डिवाइड करेंगे तो उसके साथ फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो छः आएगा, माइनस इसके साथ डिवाइड करेंगे वन आएगा, तो पाँच बटे तीन हो जाएगा। ठीक ना, ये चीज़ समझ में आ गया हो, नहीं समझ में आएगा तो फिर पुराने वीडियो आपने नहीं देखा है, इसलिए आपको ये चीज़ कैसे कर दिया मैं नहीं समझ में आया। ठीक, ये पहला हमने प्रूफ कर दिया। अब करते हैं दूसरा प्रूफ। तो हम यहाँ पर पहला, दूसरा और तीसरा तीनों को सेटिस्फाई कर दिए हैं। अब एक्सरसाइज की ओर चलते हैं। एक्सरसाइज के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में बने रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। कोई भी परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि इस क्वेश्चन में यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह की आपकी परेशानी हो तो वो चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Exercise 2.2 के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।